Hello friends, welcome to your own channel daily stock. तो इस वीडियो में मैं आपको Bajaj इलेक्ट्रिकल्स के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के बारे में बताने वाला हूं और ये भी बताऊंगा कि अब आपको Bajaj इलेक्ट्रिकल्स के अंदर पैसा डालना है या नहीं। तो ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज़ ये सारी अपडेट्स हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो प्लीज़ आप फ्री में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, Bajaj इलेक्ट्रिकल्स के जो नतीजे निकल कर आए हैं वो एकदम बढ़िया निकल कर आए हैं। लगभग यहाँ पर टेन टाइम्स की ग्रोथ कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिली है। 947% कंपनी का मुनाफा बढ़ गया है। मतलब अगर पिछली बार कंपनी सौ रुपए कमा रही थी तो इस बार हो गया है one zero four seven, nine forty seven और ऐड कर दीजिए उसमें। तो यहाँ पर बहुत बढ़िया मुनाफा Bajaj इलेक्ट्रिकल्स का निकल कर आया है। और देखिए, कुछ जगह ये आपको पाँच सौ साढ़े पाँच सौ परसेंटेज लिखा हुआ होगा। देखिए, वो स्टैंड अलोन है। स्टैंड अलोन मतलब कंपनी की खुद की बिजनेस एक्टिविटीज से कंपनी को कितना मुनाफा हुआ है। और मतलब कंपनी के अदर सेगमेंट भी होते हैं, मतलब कुछ कंपनी का रेंट आ रहा है, कुछ इंटरेस्ट इनकम आ रही है, तो वो सब मिला के कंसोलिडेटेड कंपनी का जो पीएनएल निकल कर आता है उसमें 947% की ग्रोथ है और 98.19 करोड़ का यहाँ पर मुनाफा निकल कर आया है। ठीक है, मतलब मोटा मोटा यही मान के चलिए कि 100 करोड़ का कंपनी को मुनाफा निकल कर आया है। अब आप ये देखिए, कंपनी की टोटल इनकम में भी यहाँ पर 18% की बढ़ोतरी देखने को मिली है और वो हो गई है 1522.57 करोड़। अब देखिए कंपनी का इतना मुनाफा क्यों बढ़ा। देखिए, पिछले साल के मुकाबले एक्सपेंस खर्चे बहुत कम हो गए हैं। और देखिए, इस बार सर्दी के अंदर जो गीजर वगैरह, आपको पता होना चाहिए कि Bajaj इलेक्ट्रिकल्स के जो गीजर्स हैं वो हैवेल्स इंडिया से भी ज़्यादा बिकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो इतना आश्चर्यचकित मत होइएगा कि इसका 10 गुना मुनाफा बढ़ गया है तो कुछ ज़्यादा कुछ हो गया है। Bajaj इलेक्ट्रिकल्स का गीजर का मार्केट शेयर सबसे ज़्यादा है, ये आपको पता होना चाहिए। तो देखिए, नतीजे यहाँ पर इन्होंने बढ़िया पेश किए हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस है। पिछले साल के मुकाबले कई गुना बेहतर परफॉर्मेंस Bajaj इलेक्ट्रिकल ने दिखाया है। अब आप ये देखिए, इसका पी रेशियो पिछले साल कंपनी घाटे में थी तो इसका जो पी रेशियो है वो आपको नेगेटिव ही दिखेगा। देखिए, ये मार्च 2020 से पहले के रिजल्ट को इंडिकेट करता है, लेकिन उसके बाद Bajaj इलेक्ट्रिकल्स ने बढ़िया परफॉर्म किया है तो ये आपको पॉजिटिव होता हुआ नजर आएगा मार्च 2021 के बाद।
अगर सेक्टर का पी देखेंगे तो वो देखिए 98.15 है, तो सेक्टर के जो शेयर है वो भी खासे अच्छे खासे ओवर वैल्यूड है, तो ये भी इतना ओवर वैल्यूड रहेगा ही। अब ये देखिए सेक्टर का प्राइस टू बुक 4.04 है और ये 6.21 पे। देखिए महंगे प्रीमियम क्वालिटी के जो शेयर्स होते हैं ना, उनके लिए महंगी रेटें देनी पड़ती है, महंगे रेटों पर ही लेना पड़ता है और महंगे रेटों पर ही बेचना पड़ता है। इसका देखिए मार्केट कैप देखिए 8,430 करोड़ का है और जिस तरीके से इसका मुनाफा भी निकल कर आया है, ये 2-3 साल तक और ऐसा परफॉर्मेंस इसने दे दिया तो आपको मेरे को ऐसा लग रहा है कि 2-3 साल में ये लार्ज कैप बनेगा। मिड कैप नहीं बोल रहा हूँ, लार्ज कैप। वापिस सुनिएगा, लगभग 35 से चालीस हजार करोड़ की मार्केट कैप 2 से 3 साल में मुझे इसकी होती हुई नजर आ रही है, अगर ये कंसिस्टेंटली ऐसा परफॉर्म करता रहता है तो। अब आप ये देखिए मेन बात जो इसके अंदर है वो है इसका कंसिस्टेंट ग्रोथ नहीं है, इसमें कंसिस्टेंट ग्रोथ नहीं है, ये इसकी एक नेगेटिव बात है। ये देखिए आप, इसके जो रेवेन्यूज हैं वो लगातार देखे तो 17 से लेके 19 तक तो बढ़े थे, फिर 19 से 20 वाले में आप देखिए यहाँ पर एक गिरावट देखने को मिली है अगर आप कंपनी के रेवेन्यूज की बात करें तो। अब यहाँ पर आप ये देखिए कंपनी के मुनाफे भी इतने कंसिस्टेंट नहीं है, कभी ज़्यादा मुनाफा कमा रही है, कभी कम मुनाफा कमा रही है। और पिछली बार तो लगभग कंपनी घाटे में भी चली गई थी, और वह एग्जैक्ट कितना घाटा है वो यहाँ पर नहीं दे रखा है। अब आप ये देखिए इसके आज ही नतीजे आए हैं और शेयर देखिए आज ही लगभग 5% की तेजी के साथ भाग गया है, 774 पे क्लोजिंग है और 857 का यहाँ पर ऑल टाइम हाई इसने बनाया है, मतलब अस्सी रुपये, लगभग अस्सी रुपये ये आपको अभी भी डिस्काउंट पे मिल रहा है। अब अस्सी रुपये मतलब लगभग ये दस परसेंट, ऑलमोस्ट दस ग्यारह परसेंट ये आपको इसके ऑल टाइम हाई से डिस्काउंट भी मिल रहा है। मतलब यहाँ से अगर अपने ऑल टाइम हाई को भी छू लिया तो आपको आराम से ये 10 से 11% देकर चला जाएगा। ये देखिए 332% के रिटर्न इसने 5 साल में पहले से ही दे दिए हैं। मतलब अगर आपने इसमें 1 लाख रुपए डाले हैं 5 साल पहले तो उसकी वैल्यू आज 4,32,000 रुपए होती। तो एक तरीके से मल्टी बैगर तो ये पहले से ही रह चुका है। देखिए Bajaj इलेक्ट्रिकल्स का जो धंधा है उसमें मेन जो इसका प्रोडक्ट है गीजर, तो इस समय देखा जाए तो रिजल्ट जो इस क्वार्टर के जो रिजल्ट है वो एक तरीके से इसके हर साल अच्छे ही निकल कर आते हैं। बात तब बनेगी जब ये हर क्वार्टर में बढ़िया परफॉर्म करेगा और हर ईयरली बेसिस पर इसमें बढ़िया नतीजे आपको देखने को मिले। देखिए मैं आपको फेयर बात बता दे रहा हूँ, अभी इसका दस, दस गुना इसका मुनाफा बढ़ गया है, तो अब आप ये सोचोगे कि इसके शेयर का प्राइस भी 10 गुना बढ़ जाएगा, ये थिंकिंग बिल्कुल गलत है। ठीक है, पहले से कंपनी घाटे में चल रही थी, उसके बाद अभी यहाँ पर इस साल रिकवरी देखने को मिली है पिछले साल के मुकाबले। ठीक है, कंपनी बढ़िया है, इसमें कोई भी शक वाली बात नहीं है, लेकिन फिर भी अगर इसके अंदर अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए बोल रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, सात सौ रुपए पे इस शेयर को खरीदना बनता है, उससे पहले नहीं खरीदना चाहिए।
लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को इसमें बढ़िया रिटर्न कमाना है, कम से कम तीन चार साल तक होल्ड करके रखिए, बढ़िया रिटर्न ये शेयर आपको देकर जाएगा। देखिए तीन चार साल पेशेंस रखना पड़ेगा, यूं नहीं कि आप डेढ़ दो साल में थोड़ा सा भी ये लॉस में आ जाता है तो आप इसको बेच दो, ऐसा नहीं करना है, पेशेंस रखना है। और और अपने शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिए थोड़ा सा इससे दूर रहे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि आज लगभग मार्केट लगभग देखा जाए तो ये अकेला नहीं भागा है, पाँच परसेंट बहुत सारे शेयर भागे हैं। कभी मार्केट टूटेगा तो ये सात सौ रुपये के लपेटे में ज़रूर मिलेगा। तो इसीलिए मेरे ख्याल से इसमें टूटने के चांसेस अभी ज़्यादा लग रहे हैं, भले ही इसका रिजल्ट कितना भी बढ़िया क्यों ना निकल कर आया। देखिए कोई डाउट नहीं है कि ये अभी नौ सौ रुपये भी चला जाएगा, अगर मार्केट को और खींचा गया ना तो ये नौ सौ रुपये के आपको हज़ार का लेवल भी देखने को मिल जाएगा इसके अंदर। लेकिन अपने को क्या करना है, अपने को वो शेयर में पैसा डालना है जिसके अंदर घाटे के चांसेस कम हो, अपनी दिक्कतें कम पैदा हो। तो इसीलिए मेरे ख्याल से Bajaj इलेक्ट्रिकल्स के अंदर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स को दूर रहना चाहिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को सात सौ के लेवल से खरीदारी करना चालू करनी चाहिए। लेकिन देखिए अगर आप एक लाख का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं मार्केट के अंदर तो इसमें आप दस हज़ार से ज़्यादा पैसा मत डालिए, मैक्सिमम दस हज़ार, मतलब पूरी कैपिटल का only ten percent to Bajaj electrical for long term, इसमें आप पूरा पैसा नहीं डालना है आपको। ये मैं क्या कह रहा हूँ, देखिए इतना भी बढ़िया नहीं है जितना मैं बोल रहा हूँ। मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, लेकिन जो रिटर्न्स आपको कहीं और शेयर में मिल सकते हैं ना लॉन्ग टर्म के लिए तीन चार साल के अंदर, उतने रिटर्न आपको इसके अंदर मिलने के चांसेस यहाँ पर कम है। तो मैं होप करता हूँ कि Bajaj Electrical के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। और अगर आपको कोई भी अगर आपकी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इससे जो हमारी रोज़ की रेगुलर अपडेट्स वाली वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप हमारी एक भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। Okay, thank you, have a nice day.